नमस्कार दोस्तों, मैं Santosh Patel स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। यदि आप computer में कुछ नया सीखना चाहते हैं, computer में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें, जिससे आपको हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन समय पर प्राप्त होता रहे। आज की वीडियो में हम Visual Studio Code को डाउनलोड करना, इंस्टॉल करना और Visual Studio Code में Live Server एक्सटेंशन को ऐड करना सीखने वाले हैं। अभी तक हमने html के जो भी प्रोग्राम बनाए थे वह बेसिक टेक्स्ट एडिटर नोटपैड पर बनाए थे, लेकिन अब हम जो भी html प्रोग्राम बनाएंगे वह Visual Studio Code एडिटर पर, आईडीई पर बनाएंगे। यह एक ऐसी आईडीई है जो आपको प्रोग्राम बनाने के लिए, प्रोग्राम को रन करने के लिए मल्टीपल फीचर प्रोवाइड करती है। तो आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि Visual Studio Code को किस प्रकार से डाउनलोड किया जाता है, किस प्रकार से इंस्टॉल किया जाता है और html प्रोग्राम को रन करने के लिए Visual Studio Code में Live Server एक्सटेंशन को कैसे ऐड किया जाता है। तो सबसे पहले आपको Visual Studio Code को इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से या इंटरनेट से डाउनलोड करना है। इसके बाद आपको इसके सेटअप को अपने computer पर इंस्टॉल करना होता है। जब आपका Visual Studio Code इंस्टॉल हो जाता है तो उसमें आपको एक Live Server एक्सटेंशन को ऐड करना होता है, जो कि आपको html प्रोग्राम को डायरेक्ट रन करने की सर्विस प्रोवाइड करता है। इसके बाद आप अपने प्रोजेक्ट फोल्डर को सिलेक्ट करें और उसमें किसी भी एक प्रोग्राम को क्रिएट और रन कर सकते हैं। तो अभी हमने केवल विजुअल स्टूडियो को सेटअप करने के जो स्टेप्स हैं उनको समझा। अब हम किसी भी एक वेब ब्राउजर पर चलते हैं और देखते हैं Visual Studio Code को किस प्रकार डाउनलोड किया जाता है। तो Visual Studio Code को डाउनलोड करने के लिए हम गूगल क्रोम ब्राउजर का यूज करने वाले हैं। आपको कोई भी ब्राउजर ओपन करना है और यहां टाइप करना है Visual Studio Code. जैसे ही आप Visual Studio Code को सर्च करते हैं, आपके सामने फर्स्ट नंबर पर Visual Studio Code की ऑफिशियल वेबसाइट आ जाती है। आपको इस वेबसाइट पर विजिट करना है। यहां पर आपको Visual Studio Code को डाउनलोड करने के लिए अलग-अलग ऑपरेटिंग सिस्टम के ऑप्शन प्रोवाइड किए जाते हैं। आप मैक ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए, विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए और लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए इस आईडीई को, इस एडिटर को डाउनलोड कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर विंडोज 10 यूज कर रहे हैं, तो हम विंडोज 10 के लिए इस विंडोज इंस्टॉलर को इंस्टॉल करेंगे, डाउनलोड करेंगे। आपको इस डाउनलोड ऑप्शन पर क्लिक करना है। कुछ ही समय में यह Visual Studio Code का जो सेटअप है वह आपके computer पर डाउनलोड हो जाएगा। यह आपके इंटरनेट स्पीड पर डिपेंड करता है कि कितना समय आपको इस सेटअप में डाउनलोड करने में लगेगा। हमने इसको ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा है, तो देखते हैं इसको इंस्टॉल करना। Visual Studio Code के सेटअप को डाउनलोड कर लिया है। जब सेटअप आपके computer में डाउनलोड हो जाए तो आप सेटअप पर डबल क्लिक करें।
आपको सेटअप पे डबल क्लिक करके सेटअप को इंस्टॉल करना है। यहां से रन करेंगे। रन करने के बाद जो भी आपसे स्टेप्स पूछे जाते हैं, जो भी एग्रीमेंट है, आप उसको एक्सेप्ट करें, नेक्स्ट करें, नेक्स्ट, नेक्स्ट, नेक्स्ट और लास्ट में आपको इंस्टॉल बटन पर क्लिक करना होता है। कुछ ही समय में Visual Studio Code एडिटर जो है वह आपके computer में इंस्टॉल हो जाएगा और जैसे ही यह इंस्टॉल हो जाता है तो आपको एक वेलकम स्क्रीन स्टार्ट पेज दिखाया जाता है। आपको विजुअल कोड स्टूडियो को डाउनलोड करना है, इंस्टॉल करना है। इसके बाद इसमें एक Live Server नाम के एक्सटेंशन को ऐड करना होता है। यह Live Server आपके प्रोग्राम को डायरेक्ट रन करने की सर्विस प्रोवाइड करता है। आप देख सकते हैं Visual Studio Code हमारे computer पर सक्सेसफुली इंस्टॉल हो गया है। हम इसको फिनिश करेंगे और ऑटोमेटिक यह लॉन्च हो जाता है, जिसमें हमें Visual Studio Code की वेलकम स्क्रीन दिखाई देती है। Live Server एक्सटेंशन को ऐड करना है। Live Server एक्सटेंशन को ऐड करने के लिए आप यहां एक्सटेंशन ऑप्शन पर क्लिक करें। यहां पर सभी प्रकार के एक्सटेंशन की लिस्ट आती है। तो हमें जो सर्वर इंस्टॉल करना है उसका नाम है Live Server. Live Server आप सर्च करेंगे तो जो फर्स्ट नंबर पे आपको सर्वर दिखाई देता है, आप इसको सेलेक्ट करें और अपने computer पर इंस्टॉल कर लें। कुछ ही समय में यह एक्सटेंशन आपके computer पर इंस्टॉल हो जाएगा। इस एक्सप्लोरर में एक प्रोजेक्ट को ऐड कर लें। आपको इस एक्सप्लोरर ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहां आपको एक ऑप्शन प्राप्त होगा ओपन फोल्डर। ओपन फोल्डर से आप अपने प्रोजेक्ट फोल्डर को सिलेक्ट कर सकते हैं। आप कोई भी एक फोल्डर क्रिएट कर लें किसी भी लोकेशन पे जिसमें आप सारे html के प्रोग्राम को सेव करेंगे। तो यहां से आपको ओपन फोल्डर पर क्लिक करना है। हमने अपने सभी प्रोग्राम को सेव करने के लिए डेस्कटॉप पर एक नया फोल्डर बनाया है जिसका नाम है html। हम जो भी प्रोग्राम सेव करेंगे, जो भी प्रोग्राम रन करेंगे, वह इस फोल्डर में करेंगे। तो हमने डेस्कटॉप को सिलेक्ट किया, यहां से न्यू फोल्डर को सिलेक्ट करके एक नया फोल्डर बनाया html और इस फोल्डर को हम सिलेक्ट कर देते हैं। अब हम जो भी प्रोग्राम बनाएंगे html के, वह सभी इस html नाम के फोल्डर में बनाएंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा फोल्डर यहां पर एक्सप्लोरर विंडो में ऐड हो गया है और हमारा जो एक्सटेंशन था Live Server, वह भी हमारे computer पर सक्सेसफुली ऐड हो गया, इंस्टॉल हो गया। आप देख सकते हैं जब यह इंस्टॉल हो जाता है तो यहां पर आप इसको सकते हैं या आप इसको डिसेबल कर सकते हैं। जो हमारा फोल्डर ऐड हो गया है, इस फोल्डर में आपको अब html फाइल को ऐड करना है। तो यहां पर न्यू फाइल ऑप्शन पर क्लिक करें। यहां पे आपको अपनी एक फाइल का नाम देना होता है। फॉर एग्जाम्पल मैं अपना पहला प्रोग्राम बना रहा हूं, तो मैंने अपने प्रोग्राम का नाम दे दिया फर्स्ट डॉट HTML। तो ये मेरा पहला प्रोग्राम बन गया। आप राइट क्लिक करें, Open with live server पर क्लिक करें। तो आप देख सकते हैं हमारा जो वेब पेज है वह एक ब्राउजर में रन होकर हमें डिस्प्ले हो रहा है, जहां पर टाइटल टैग का जो टेक्स्ट है वह हमें टाइटल बार में दिखाई देगा और हमारे बॉडी टैग का आउटपुट हमें वेब पेज में आउटपुट के रूप में दिखाई देगा। तो आज की वीडियो में हमने Visual Studio Code को डाउनलोड करना, इंस्टॉल करना, उसमें Live Server एक्सटेंशन को ऐड करना सीखा। आप इसको प्रैक्टिकली यूज करके देखें। कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।